नमस्कार दोस्तों, मैं राजन तिवारी आप सभी लोगों का मेरे चैनल jyotish mantraa में हार्दिक स्वागत करता हूं। अगर आप मुझसे और मेरे चैनल से जुड़ना चाहते हैं तो वीडियो के नीचे दी गई लाल बटन यानी सब्सक्राइब बटन को प्रेस कीजिए तथा साथ ही बेल आइकन को भी ऑन कीजिए ताकि मेरे आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। आने वाली 7 तारीख से यानी 7 मार्च से आप सभी लोगों के board exam शुरू होने वाले हैं। जैसा कि मैं जानता हूं कि आप सभी ने अपने अपने सब्जेक्ट की बहुत अच्छे से प्रिपरेशन की होगी और कर भी रहे होंगे, लेकिन इसके साथ साथ आपको कुछ अन्य बातों का यानी कुछ ज़रूरी बातों का ध्यान रखना भी बहुत आवश्यक है। अगर आपने इन बातों का ध्यान नहीं दिया या आपने इन स्टेप्स का को फॉलो नहीं किया तो हो सकता है कि जिस दिन आप एग्ज़ाम देने जाएं उस दिन एग्ज़ाम हॉल में एंट्री लेते समय आपको प्रॉब्लम का सामना करना पड़े। ये भी हो सकता है कि प्रॉब्लम इतनी बढ़ जाए कि आपको एग्ज़ाम हॉल में एंट्री ही ना मिले और आपको पेपर छोड़ना पड़े। तो क्या आप ऐसा चाहेंगे कि आप पेपर छोड़ें? बिल्कुल नहीं। तो अगर आप पेपर नहीं छोड़ना चाहते हैं तो अभी जो मैं कुछ स्टेप बता रहा हूँ, अभी मैं कुछ ज़रूरी बातें बता रहा हूँ, उसको ध्यान से सुनें और उसको फॉलो करें। तो स्टेप नंबर 1, सबसे पहले आप अपने Admit card को बहुत अच्छे तरीके से पढ़ लें, उसमें क्या-क्या इंस्ट्रक्शन दिए वो ज़रूर पढ़ लें और साथ ही ये देख लें कि उसमें पेरेंट्स और प्रिंसिपल के साइन है या नहीं। अगर नहीं है तो आप उसे पहले से करवा लें, क्योंकि अगर किसी के भी साइन नहीं हुए तो हो सकता है कि आपको एग्ज़ाम हॉल में एंट्री ना मिले। स्टेप नंबर 2, एग्ज़ाम के एक दिन पहले, सपोज करिए आपका 7 तारीख को पहला पेपर है, तो आप उसके एक दिन पहले जो आपको एग्ज़ाम सेंटर मिला है उसका विजिट जरूर करें। मतलब उसको देख कर आएँ कि आपका जो एग्ज़ाम सेंटर है वो कहाँ पर है, क्योंकि जिस दिन आपका एग्ज़ाम होगा उस दिन आपको उसे ढूँढने में ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं होगी, ज़्यादा देर नहीं लगेगी और आप टाइम पे एग्ज़ाम हॉल में पहुँच जाएंगे। स्टेप नंबर 3, एग्ज़ाम सेंटर पर आप 9:30 से 9:45 के बीच में ज़रूर पहुंच जाएं, ताकि आप बिना जल्दबाजी के आप अपना रोल नंबर और अपना एग्ज़ाम हॉल नंबर आसानी से देख सकें। और 10 बजे तक आप अपने एग्ज़ाम हॉल में एंट्री ले लें, क्योंकि इस बार 10 बजे के बाद में किसी भी हालत में एग्ज़ाम हॉल में एंट्री नहीं दी जाएगी, क्योंकि लास्ट ईयर तक तो 10:30 तक एंट्री मिलती थी, लेकिन इस साल ओनली 10 ओ क्लॉक यानी 10 बजे तक ही एंट्री मिलेगी, इसके बाद एंट्री नहीं मिलेगी। स्टेप नंबर 4, एग्ज़ाम के दिन आप अपनी स्कूल यूनिफॉर्म में ही एग्ज़ाम देने जाएं और साथ में अपना स्कूल आईडी कार्ड भी जरूर ले जाएं। बहुत बच्चे फैशन के चक्कर में स्कूल यूनिफॉर्म नहीं पहनते और इस वजह से कई बार उनको रोक दिया जाता है। तो आप अपने स्कूल की यूनिफॉर्म और स्कूल आईडी कार्ड जरूर साथ में ले जाएं। स्टेप नंबर 5, आप एग्ज़ाम हॉल में केवल ज़रूरी और परमिटेड स्टेशनरी ही ले जाएं, जो बोर्ड द्वारा परमिटेड है वही स्टेशनरी ले जाए और वो भी एक ट्रांसपेरेंट पाउच के अंदर रखकर।
Step number six, exam centre से बाहर जो फ्रिस्किंग के लिए जो यानी कि चेक करने के लिए जो लोग खड़े रहते हैं, आप उनके साथ कोऑपरेट करें और उनको आसानी से आपकी फ्रिस्किंग करने दें। क्योंकि कई बार ऐसा होता है कि बच्चे उनके साथ बहस करते हैं, इस वजह से उन्हें भी प्रॉब्लम होती है और साथ में आपका भी टाइम ख़राब होता है, आपका भी दिमाग ख़राब होता है, इसलिए उनको आसानी से फ्रिस्किंग करने दें। स्टेप नंबर सेवन, अपने साथ cell phone, purse, wallet, piece of paper यानी कागज़ का किसी प्रकार का कोई टुकड़ा, ओल्ड क्वेश्चन पेपर, ये ऐसी कोई भी चीज़ जो संदेह उत्पन्न करे, जो सस्पिशियस हो, ऐसी चीज़ें आपको नहीं ले जानी है। क्योंकि कई बार बच्चे क्या करते हैं कि अपने साथ ओल्ड क्वेश्चन पेपर ले जाते हैं, यानी कि पिछला जो पेपर दिया था वो उस जेब में रखे रहता है, वही चला जाता है साथ में। तो कभी-कभी क्या होता है कि यही क्वेश्चन पेपर आपको चीटिंग समझ के, यानी आपकी चीटिंग समझ के सामने वाला जो वहाँ पे एग्जामिनर रहता है वो आपको चीटिंग केस भी बना सकता है। तो इसलिए आप चेक कर लें अपने जेब को अच्छे से कि कहीं ऐसी कोई चीज़ तो नहीं रखी। Step number eight, exam hall में जो एग्जामिनर होता है उस जो भी वो इंस्ट्रक्शन दे उसे आप अच्छी तरीके से सुने और फॉलो करें। Step number nine, question paper को बहुत ही ध्यान से पढ़ें और उस पर जो इंस्ट्रक्शन लिखी है उसको भी ध्यान से पढ़ें और उसको फॉलो करें। बहुत बार बच्चे क्या होते हैं, जल्दबाजी में क्वेश्चन पेपर को अच्छे से नहीं पढ़ते। हो सकता है कि कोई दो दो क्वेश्चन दिए, उसमें से आपको एक करना, आप दोनों कर गए, या दोनों करना था आपने सोचा इसमें से एक करना होगा और एक कर दिया, एक छोड़ दिया। तो आपको क्वेश्चन पेपर को अच्छे से पढ़ना है, जो इंस्ट्रक्शन दिए अच्छे से पढ़ना है और उसको फॉलो करना है। स्टेप नंबर टेन, जो आंसर बुक होती है उसके ऊपर भी कुछ इंस्ट्रक्शन लिखे रहते हैं, आप उस इंस्ट्रक्शन को ध्यान से पढ़िए और सही जगह पर सही चीज़ फिल करिए। क्योंकि कई बार ऐसा देखा गया है कि बच्चे जल्दबाजी में कहीं गलत गलत एंट्री कर देते हैं। मैंने जहाँ पर आपको मतलब कॉपी नंबर लिखा है लिखना था वहाँ आपने रोल नंबर लिख दिया, जहाँ रोल नंबर लिखना था वो कॉपी नंबर लिख दिया। इस वजह से सारी गड़बड़ हो जाती है और आपका जो रिजल्ट है वो अनहोल्ड हो जाता है, यानी कि रिजल्ट नहीं आ पाता टाइम से। तो इसलिए इन चीज़ों का आप ध्यान देंगे। स्टेप नंबर इलेवन, एग्ज़ाम के दिनों में ये जो एग्ज़ाम का जो माहौल चलता है उस समय में बहुत से र्यूमर्स आपको सुनने को मिलेंगे। कोई लोग कहेंगे यार मुझे तो कल पेपर मिल गया था, वो ये सारे क्वेश्चन जो कल मैंने पेपर में देखे थे वो सारे यहाँ आ गए। तो ऐसे बहुत सारे रूमर्स आपको देखने को मिलेंगे, सुनने को मिलेंगे, लेकिन प्लीज़ आप उन रूमर्स पे ध्यान ना दें, उन चीज़ों को बिलीव ना करें, क्योंकि कई बार बिलीव करने वाले लोग फेल हो जाते हैं। बिलीव करने वाले मतलब उस पेपर की बात मान गए यही पेपर आएगा और पता वो पेपर आया नहीं, उसका एक भी क्वेश्चन नहीं आता है और वही पढ़ के चले जाते हैं बच्चे और फेल हो जाते हैं। तो आप इस प्रकार के किसी भी रूमर्स पे ध्यान ना देंगे। स्टेप नंबर ट्वेल्व, अभी तक मैंने जितने भी आपको स्टेप बताए हैं उन सभी स्टेप को बच्चे तो फॉलो करेंगे ही, साथ में पेरेंट्स को भी ध्यान रखना है कि बच्चे उसको अच्छे से फॉलो करें।
और पेरेंट्स के लिए एक ज़रूरी बात यह है कि जब भी आप अपने बच्चे को एग्ज़ाम सेंटर पर ड्रॉप करने जाएं तो उन्हें ड्रॉप करके घर आ जाएं या वहाँ से चले जाएं, क्योंकि वहाँ पे अननेसेसरी भीड़ बना बढ़ाने से कोई मतलब नहीं होता है, उससे सेंटर को भी प्रॉब्लम होती है और साथ में बच्चे का ध्यान भी आप में लगा रहता है। इसलिए आप जैसे ही उनको ड्रॉप करेंगे आप वहाँ से चले जाएंगे। आशा करता हूँ कि अभी जितनी भी मैंने आपको चीज़ें बताई है ये कहीं ना कहीं आपकी सहायता करेगी और आपके लिए अच्छी रहेगी अगर आप इसे फॉलो करते हैं तो। तो कैसा लगा ये वीडियो और इसमें दी गई जानकारी? अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और मेरे चैनल jyotish mantraa को सब्सक्राइब कीजिए। आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ। तब तक आप रहिए खुश और मुझे दीजिए आज्ञा। जय हिंद।